नमस्कार दूस्तो दूस्तो आज जम बात करने वाले हैं इवनिंग प्रिम रोज तेल के फाइदे और नुकसान कहीं होते हैं इवनिंग प्रीम रोज उत्तर अमेरिका में पाए जाने वाला एक पोदा है इस पोदे में लगने वाले फोलो की वीजो से इवनिंग प्रीम रोज तेल को तयार किया जाता है माना जाता है कि इवनिंग प्रीम रोज ओयल उस्द्य गुणों से भरपूर होता है जो कई साररिक बीमारियों के लक्षनों को कम कर उनसे बचाव करने में मदद करता है और सरीर को स्वस्त रखने में सायक हो सकता है लेकिन इवनिंग प्रीम रोज तेल का अधिक सेवन के लिए इवनिंग प्रीम रोज तेल में मौजूद ओमेंगा 3 फेटी एसिड हर्दे जोखिमों को कम करने में मदद करता है और उनसे बचाव करने में सायक होता है इसलिए कहां जा सकता है कि हर्दे को स्वस्त रखने के लिए इवनिंग प्रीम रोज ओयल फाइद मद हो सक लेकिन हर्दिय स्वास्ते के लिए इसका उपयोग करने से पहले डोक्तर से सला ले वजन को कम करने के लिए इविनिंग प्रिम्रोज तेल का सेवन क्वाइदी मन दो सकता है क्योंकि इविनिंग प्रिम्रोज ओयल में निलोलिक एसिड पाया जाता है जो शरीर में वसा को जला काने का काम करता है इसलिए कहा जा सकता है कि जो लोग वजन को कम करना चाते हैं वे लोग इवनिंग प्रिम्रोज तेल का सेवन कर सकते हैं इवनिंग प्रिम्रोज ओयल में एंटी इंफलेमेटरी सूजन वे दर्द को कम करने वाले गुंड पाई जाते हैं जो गठिया में होन सकते हैं डाइबिटिक नियूरोपेथी के लिए इविनिंग प्रिम्रोज तेल का उप्योग किया जा सकता हैं डाइबिटीज के कारण होने वाले नरू डेमेज को डाइबिटिक नियूरोपेथी कहा जाता हैं इससे बचाव के लिए इविनिंग प्रिम्रोज तेल का इस्तमा फायदे मंद हो सकता है जो उन लोगों की स्तिती में सुधार कर सकता है एक जीमा एक ताउचा सम्मंदी रोग हैं जिससे ताउचा पर सूजन खुजली और रेसेज होने लगते हैं विसेश अग्यो के नुसार इवनिंग प्रीम रोज देल का इस्तमाल एक जीमा की समस्य से र कम कर ताउचा को जवा बनाए रखने में सायक होता है बालों को मजबूत बनाए रखने के लिए इवनिंग प्रीम रोज तेल का उपयोग पायदे मंद होता है इवनिंग प्रीम रोज में पाय जाने वाला पेटी एसिड बालों को जड़ने से रोकता है और बालों को मजब को तूटने से भी बचाता है मासिक दर्म के दोरान होने वाले विभिन समस्याओं जैसे एठन वे पेट में दर्द आधी के लिए इविनिंग प्रिम रोज देल में मौजूद सभी पोसकता तो परमुगटा के रोप में कार्य करते हैं जो एठन वे पेट दर्द की समस्य से र लिए आप इविनिंग प्रिम रोज देल की गोलिया या कैपसूल का सेवन कर सकते हैं यह अस्तमक योपचार में मदद कर सकता है इसके अलावा विसेस अग्यों के अनुसार इविनिंग प्रिम रोज देल इस्तन कैंसर के लक्सुनों को कम कर उनसे बचाव करने में मदद कर सकता है दोस्तों आईए जानते हैं इविनिंग प्रिम्रोज तेल के नुकसान के बारे में कुछ लोगों को इविनिंग प्रिम्रोज तेल से एलर्जी की समस्या हो सकती है इसलिए किसी भी व्यक्ति को इविनिंग प्रिम्रोज तेल के उपयोग से किसी भी परकार की एलर्जी होती हैं तो वह व्यक्ति इविनिंग प्रिम्रोज तेल के सेवन से बचें इविनिंग प्रिम्रोज तेल का अतिदिक सेवन कुछ साररिक समस्याओं जैसे पेट, फोलना, मतली, उल्टी और दस्त आधी समस्याओं का कारण बन सकता है इविनिंग प्रिम्रोज तेल का दिक मात अगर कोई वैक्ति किसी विशेश परकार की दवाव का सेवन करता है तो वह वैक्ति इविनिंग प्रिम रोज तेल का सेवन करने से पहले डोक्तर से सला लें